आज हम आपको बताएंगे इंजन मूबिल खा रहा है तो कैसे चेप करें बने रहे हमारे साथ राम सागर के साथ और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप देख सकते हैं इंजन स्टार्ट है चला आए इसमें हलका हलका सफेद धुआ मारा है साथ कैमरे की नेजर में नहीं आ रहा है थोड़ा थोड़ा बहुत कम दिख रहा होगा आपको क्यों कि मोबाइल की कैमरे से यह धुआ कम से कम ही रिकॉर्ड कर पाता है कि यह बंद करते हैं फिर खोलते हैं यह खोले के बाद यह देखिए मैंने पूरा एंजन खोल रखा है कि पिस्टन ह है यह फोर रिंग में 102 mm का साइज है 10 HP का एंजन है और साड़े साथ किलो HP का वह अल्टीनेटर है देखिए कितना काला ओए लॉकर बाक्स है यह आपका है यह कुलेट में पूरा सिस्टम बना हुए है ब्लॉक सेट है यह पूरा एंजन खुला पड़ा हुआ हुआ है कि इसे मैंने सिर्फ मोबिल खारा था बार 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 डानला पड़ता था इसलिए मैंने खुला कि कस्टमर की सिकायत थी कि यह मोबिल खा रहा है चलो पहले ब्लॉक सेट को अच्छी तरह से साफ कर लेते हैं वीडियो पसंद है तो लाइक और शेर भी जरूर कर देना चैनल पर नए है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर किसी पर करकी समस्य है तो हमारे कॉमेंट बाक्स में अपना नंबर छोड़ दें मैं आपको कॉल खुद करके बोलूँगा कि क्या समस्य आ रही आपको अच्छी तरह साफ कर लीजिए उपर से नीचे तक पिस्टन को भी अच्छी तरह से साफ कर लीजिए इसके रिंग गुरुप को भी अच्छी तरह से साफ कर लेना क्योंकि इसमें रिंग भी अटक जाती है कभी कि वैसा तो जैसे एकर चड़ाओगे तो आप रिंग अंदर नहीं जाएंगी लानेर के अंदर चड़ाने में भी दिक्कत आएगी तूट भी सकती है तो रिंग ग अब रिंग गुरुप अच्छी तरह से साफ हो चुके हैं आपके उपर से थोड़ा-थोड़ा रिंग से साफ कर दें क्योंकि रेंग माल से ज्यादा पिस्टन कट जा कटने के चांसे रहते हैं तो रिंग से अच्छा रहेगा कि उससे ही हलका लगा कोईला चुड़ा दें उपर का टॉप साइट का भी कार्बन छोड़ा दीजिए कि खुला हुआ सफाय जितनी आप अच्छी तरह करें लोग उतना ही अच्छा आपका काम करेंगी कि आपका यह पिस्टन भी साफ हो चुका है कि आप चैनल पर नहीं है तो हमाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना क्योंकि मैं ऐसी तरह के यही वीडियो आपको देता रहूंगा चलो फिट करते हैं कि यह यह आपका स्टेंडर्ट साइज सीएल ब्राज टीबी ओन साइज का है आप देख लेजिए अभी नया पहली बार जनेरेटर खुला हुआ है के चल का मतलब करनेंлिते से बोलते हैं कौपर के कौपर लेबल बोलते हैं अपको अचमात प्री टूटें निरे वाहर का मुझी है ये यह सिपरींग लॉडड़ेगे इस फोर डूमें एक सोदों में ज्यादा से ज्यादा यह स्प्रिंग लोडेड ही रिंग आती है कि कि आलों को अच्छी तरह चड़ाएं कि यह अंदर से पोला भी होती है तूटने का भी डर रहता है इसका एक कट इस पेस होता है जो आयल के नदेखी रखी जाती देखिए आप रिंग में यह कट इस पेस नीचे की तरफ रखा जाता है रिंग को ऐसे रखा जाएगा ऐसे आप चड़ा दीजिए लिखा हुआ आपको उपर ही रखना है हर सारी रिंगों में जिस जो लोगों लगा होते कंपनी का वो आपको उपर की ही तरफ रखना चाहिए आपकी से लगाके फिर इधर घुमा दीजिए ताकि अलका पतला थोड़ा कार्बन भी लगाओ छूट जाए साफ हो जाए इसमें भी लिखा होगा मगर इसमें कोई इधर का अधर हो जाए को दिकने मगर वो तो वैसे ही आपकी चड़ानी है कट नीचे को ही रखना है यह उपर यह स्पेसल टॉप यह टी सी यह टॉप कुरूम में बोलते हैं इसको भी एक उपर आपको इस स्टील का पानी इस पर चड़ा हो तो ज्यादा कढ़ती नहीं इसलिए यह से रखते हैं बाई चलाते हैं कि रिंग को कैसे फिट करें साथ दानी के साथ फिट करें कि तूटने का भी डर बना रहता है अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना सीधा पेस्टन नहीं थे आप इदर दर से रिंग को हलकाल का दापते रहिए मोबिल नहीं था नहीं आपको साफ दिखाई पड़ता यह आपका पिस्टन फिट हो गया है इसमें इसे रखते हैं फिर फिट करते हैं इस ब्लोग को टाइट करते हैं यह आपका गैस्केट भी रखिसका रखा जा चुका है कि थोड़ थोड़ टाइट चेक कर लेते हैं कि चेक करना भी जरूरी है अब हैट रखते हैं है यह अच्छी तरह साफ करने के बाद ही रखें यह आपको जो पाइप सीधी दिख रहे हैं यह यह आपको को पाइप देख रहे हैं आपको ठीक सही तरीके से लगानी चाहिए इसमें कि दो रबड़ें उपर नीचे होती है अगर सही इसमें कि दिक्कत आगे तो आपका यहां से मोबिल आ सकता है आप बेट को टाइट कर दीजिए फिट बराबर बराबर करके इसका लॉकर किलियर करके इसका लॉकर भी इसका पंपलेट भी बन चुका है लॉकर भी आपका फिट हो चुका है अब एर बाड़ी को बांदने के बाद ही मैं आपको मुलूंगा क्योंकि इसमें कुछ दिर लगेगी हैं को एर बाड़ी सेट करने में एर बाड़ी बन जा है फिर मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूं आपकी एर बाड़ी भी फिट हो गई है अब इंजन इस्टार्टिंग के लिए तयार है कि भी रिव अच्छा लग रहा हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना आपका इंजन स्टार्ट हो गई चुका है कि धन्यवाद वीडियो देखने करें धन्यवाद आपका आपका